यहां पर हमारे पास house wearing करने के लिए वैर तो देखिए हम लोग यहां पर ढ़ी अमें को वैर एक बलेक और यह ब्लू कोलर का डेड़ी में को बार पहुंच गया तरीके से यह सेंटर फिरस के अब प्लानिंग करेंगे वैर देखिए यहां पर मेजल ले लिए देखिए हम लोग आप क्या देखाने के कोशिस करें यहां पर इलेक्टिकल अब बीडियो दो हो पूरा डीटियल आपने ही बताथे तो मैं आज की वीडियो में आपको पूरा डीटियल वाते ही कितने मैं पर यह प्रों किसे तरीके से आपको पता नहीं चलेगा अदर-ग्राउंड house wearing किस तरी किसे किया जाता है visually fitting कैसे किया जाता है wearing कैसे किया जाता है पूर आपको पता नहीं चलेगा आप बिलकुल ये वीडियो देख लेना आपको पूरा knowledgeable वीडियो है ये आप देखोगे तो पूरा डीटेल आपको समझ जा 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 कुछ भी doubt कि लिए अगर नहीं रहेगा आपको वीडियो पर नीव आए तो चैनल को कर लिजिए सब्सक्राइब ताकि कमले से लेक्टिकल का आपको वीडियो मिलते रहे तो चो दोस्तों मिलते हैं हमारे टॉपिक तो दोस्तों आप देख सकते हो यहां पर हमारे पास house करने के लिए वai鬼ण देखे हम लोग जो company बतायर थे हुनको वह company डिसाइड करके लिए के है हवेल्स company का हम लोग तीन company का नाम लिए थे और एक भी चार company का नाम बताया थे और लेकी आगे house से पहले हैं, यह है वायर स्प्रींग है, यह देख सकती है, यह हमारा पेचकास और यह हथोडी हमारा, और यह प्लायर है यह कटर हमारा और यह क्छीनी, इस्से अपने को इतना सारे में हमारा वायर डाल जाएगा और देखिए कौन-कौन सा mm का वैर यूज़ कर रहे हम लोग आपको बता देखिए सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं मेन के लिए तो देखिए मेन वैर हमारा 6 mm पे लिख आएंगे और उसके बाद देखिए यहाँ पर हमारे बास 4 mm का वैर है और यह देखिए यहाँ पर ब्लू कोलर का है पॉइंट के लिए यूज़ करेंगे और धाये में वैर आपको देखाते हैं ब्लेक लिएक हाउस वैरिंग पर यूज़ करने वाले हम लोग और यहाँ पर तीन दूम है तीनों में AC रहेगा और यह देखिए कीचन भी है और हॉल पे भी AC पॉइंट रहेगा तो और पर कनेक्शन करने वाले हैं जितना सारा वैर लेके आया है उपर में कंसील है जेक्शन ही तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जेक्शन लोग को साप कर लेते हैं रूम से पर करने पर एक साप करेंगे लो एक रूम से उसके राऊ है और यह हमारा में अंकल के माुशन होग करने हैं और यहाँ चाफ करना करना है सबसेते हम लोग बेख सकतर तो सबसे हमारा जो है वैर डालने के पहले हम लोग को जितना भी जेक्सन है हमारा फैन बॉक्स है सब को क्लीन कर लेना इस तरीके से और उसके बाद हम जेक्सन को भी क्लीन कर लेंगे इस तरीके से और जितना भी हमारा जेक्सन है और फैन बॉक्स है सभी को साप सुद्रा करना है और छीनी से अपने सो फिनेसिंग कर देना ताकि अपने को वैर डालने में कोई दिक्कत नहीं जाना चाहिए तो ऐसा हमारे पास चार रूम एक किचान एक हौल तो सभी को हम लोग को अच्छे तरीके से साफ कर देना है और यह बोर्ड लोग को देख सकते हो बोर्ड लोग भी इतना भी हमार अच्छे से गंदगी है सब को बाहर करना है और देखिए पाइब है हमार पास बोर्ड भी ऊपर में उसको भी पैप को अच्छे तरीके से कटिंग कर देना है तो देखिए एक पटासी ले नहीं हम लोग पाटासी ज़्यादा यूच करते हमानों एमसी बॉक सबस्क्राइब जिखर का भी सब्स्काइब आप आपको बदाएं चोटा सा पोबलम हो गया हमारा क्या पोबलम आपको बदाएं हम लोग red वायर लिखे थे और यहाँ पर आ गया green वायर ठीक है तो यह green वायर को हम लोग face बनाने वाले और यह yellow वायर को हम लोग invator point बनाएंगे यह ब्लेक बाला 5 mm का वैर को हम लोग बनाएंगे इसको न्यूटल तो आप देख सकते हो यहाँ पर यह देखिए 5 mm का वैर और यह इन्वेटर का यह देर और यह न्यूटल का 5 mm का और अर्फिंग का आप देखिए 1 mm का ठीक है 1 mm का वैर यह हमारे 90 मीटर है और बाकी 180 मीटर तो यह देखिए यहाँ पर तो आपको बताते हैं अपको सस्ते में मिलेगा और 90 मीटर कम प्राइज में आपको MRP आप देख सकते हो यहाँ पर मेंसन है ठीक है तो टूटल हो गया हमारा यह जो है चार वैर हो गया भी और इसी के यहाँ पर आगया यह पूरा रायता फेल आ दिया घर वाले को जो तुकान वाले निया अपने को चाहिए था पूरा कोड़ वर्क में ठीक है रेड बलेक चाहिए था 4mm का और अपने को रेट चाहिए था था धाय एम में को कुछ नहीं आया है और वैर इकालने का असान तरी सब क्या करते हैं साइट से इकाल लेते ना ऐसा नहीं बीस से इकालने अपने को और यह देखिए यह हमारा वारी कर लिया ठीक है आप सोच रहे हो यह इसका क्या काम तो आपको बताते हैं यह वाले अम लोग वैर जो फंस जाता है इसके लिए हम लोग एक पानी का बोतल को क जाएंगे तो वहां से हमारा एक स्प्रिंग आएगा ठीक है तो हमारा तेज डालने वाला स्प्रिंग स्प्रिंग आ रहा हमारा अब देख सकते हमारा हम लोग जही तार से कम यूज करते हैं हम लोग स्प्रिंग से ज्यादा यूज करते हैं यह वाले तो देखिए यहां प है छूज है कि आपने क्रणा में करना है तो हम लोग पूरा एक दिन में दू आना है दूरा ईयाकर फ्लानिंग का ऑगे तो गाईस आप सोच रहा है पर ग्रीन ज्यादा दिख रहा है तो सामने वाले ने गलती कर दिया रेड वायर के जगा में ग्रीन वायर पकड़ के लिए एक लेना इस तरीके से और यह देखिए इसको अच्छे तरीके से यहां से टेप से लॉक कर देना एक रहता है तो हम लोग अंदर पर डालते इस यहां पर गिष्णने वाला तेज हमारा एक बंदा यहां पर रखने के लिए नहीं लगे एक बंदे तब वीसे हम रखते हैं वायर ही यहां पर टेज को और यह देख सकते हूं दो मॉडलर बोर्ड पर भांचा लगे और बंचा जयाना है यहां पर देखे तेज आया उसके बाद भाचा उसके बाद हम लोग यह जितना भी वैर है इसको एक बंदे को पकड़ा देना और इधर से हमारे को प्रेसर से घिचना है और देख सकते हो मैं भी वहाँ चले गया क्योंकि भाचा जो काफी स्लो काम कर रहा था अपने को कजल्दी करना है यहां पर वैरिंग तो वहां पर वैर खीचने के लिए और सभी वैर को देखी एक साथ जो है हम लोग इस तरीके से लेके जा रहे हम लोग डारेट एमशी बॉक्स की थूट तो हम लोग बाकी तरह से अलग करते हैं क्योंकि हम लोग एमशी बॉक्स इसी लिए लेते अपने को जहां चीए उसी जेकसन बॉड पर हम लोग डालें हां पर दो मोडलर बॉक्स पे दो मोडलर बॉड पर आए गयां पर तो दो मोडलर बॉड बॉड ढलने का कारण नहीं है कि हुड़ने कार चौन रहते हैं हमारा ऐज्च कर शक्या हिज ISP कहीं से भी Wenn I'll बॉड जाहा है व इस लिए तो इसी तो हम लोग 12 Moduler Board पे measure करेंगे यहां पर और यहां पर 7 वायर है यहां पर अपना एक वायर जो आने वाले इसके लिए ठी कि यह हमारा जो बातरूम के लिए आएगा डारेट गीजर पॉइंट हम लोग डारेट मेल लें लिए और बाकी 3 वायर जो हमारा इन्वेटर और न्यूटल हम लोग इस बोर्ड से जंपर करके वहां पर पहुंचा देंगे तो यह देख सकते हैं यह हमारा मेजर ले लिए और बजगिया हमारा जो जो गिरीन कलर का वायर है उसको हम लोग जो है आर्ट मोड़र पे measure कर लेंगे इसको अच्छे तरीके से नाप लेते है और नापने के बाद जो हम लोग क्या करेंगे mcb box से तरफ जाएंगे और यह बाकी वायर जो इसको हम लोग को क्या करना है बाकी mcb की और अपने को ले लेना है ठीके तो आप देख सकते हैं यहां पर बजगिया हमारा कम से कम 4-8 इंच करीब इसक्टा आ गया हम क्या करें देख सकते हैं यहां पर आगे एक वेर हम लोग भी जिए वहां पर हमारा बौर्ड के लिए जो हमारा आटनी बोर्ड बैठा रहे हैं वहां पर बात्रुम के लिए यहाँ पर कमसेखम पर आगे वायर्ष रिखे थे यहाँ पर एक वेयर को तो Лचाल कर हमारे डीच और कहले लिखे यहाँ पर हमारे पास आपको measure लेना इस तरीके से, यह सेंड करने लिए और इसको ऐसे तरीके से, अप्रों केवल टाई उजगे लिए तो हम लुग पूरा measure लेएंगे यहां पर, हल्का सा लंबा लेना यहां पर क्यूंकि अपने को dancing करना रहता है यहां पर, तो इसको हम लूग इतना disconnect कर रहे हैं, यहां पर हम लोग को cutting कर देना है तो एक हम लोग mention के लिए आइसा मोड देते हैं यह हमारागीजर का तो यह सब को काड़ देते हैं एक एक करके एक टेप ले लेना है एक टेप ले लेना है यहां पर और इसको अच्छे तरीके से ऐसा टेप लगा दें वाइट टेप होगा तो और असानी हो जाएगा ऐसा कर लेना है और इसमें हम लोग को गीजर लिख देना है ठीक है गीजर ल लगा देता है हमारा यहां पर हमारा रूम एसी वन ठीक है यह हो गया रूम एसी इस तरीके से अपने को करना है नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा तरी फेस का जो कनेक्शन गलत तरीके से हो जाएगा ना तो पोबलम हो जाएगा तो अभी रूम वन लिखेंगे आपर यह हमारा टेप लगा लेते हैं इसमें तो आदमी तीन आदमी काम देखें यहां पर हम लोग जो है एक रूम वन कर रहे हैं ठीक है यह रूम वन रहेगा हमारा तो इसमें क्या होगा अपने को पता चल जागा कौन सा फेज डालना है आपर यह हो गया हमारा पूरा सर्किट का देख सकते हूं रूम वन लिखा है यह तो फाइनली आप देख सकते हूं यहां पर हम लोग मार्किंग कर दिए एक एक पार बइस फार्ड नो पर आपको बता चुगे और इसमें यहां पर एक वैर क्या करेंगे यहां से थीन लोग नेखे जएंगे बोर्त से क्यूंकि यहां पर पर चार वेर्ड चीए एका राए तो इसके लिए तीन वेर्ट फिय अपने को नुटल पर गों गया और इंभेटर मेंगे अभी तो देखी यहां पर टीन वायर्टिक है एक इंभटर का एक नुडल लेना अपने को कहीं भी हम लोग जैक्सन पे जोइंट नहीं करेंगे बोर्ट वेता तो दिखिए यहां पर इस्प्रिंग पीवेर तिये वैर को यह पर अच्छे से टेप लगा लेना है देख टेव को इस तरीके से टेप लगाना है और उसके बाद यहां से घिचना है ठीक है फ़् स्प्रिंग डालें यहाँ पर उसको अच्छे तरीके से ले लेते हैं क्योंकि वहां सा मारा चार वायर आने वाले अब देख सकते हैं यहां पर हमारा आगया चार वैर और एक वैर हलका सा लंबा है उसी की साफ से अपने को जो तीन वैर है चोटा पड़ रहा है उसको अच्छ पर यह क्या होता है यहां पर देख सकते हैं यह 4-6 वार को अलग कर देते हैं और चार वैर को अपने को लूपिंग कर देना है ठीक है तो हमारा तीन वैर जो है मैक्जिमाम जो हमारा चार वैर था तो इसको तीन वैर हम लोग लेके कहेंगे इजर की बोर्ड पे तो हम क्या करेंगे बातम तरफ का बोर्ड में वैर लेना तीन वैर तो हम क्या करेंगे यहां पर देखिए हमारा अर्थिंग का वैर लूपिंग कर तो इसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर इंविटर का वायर है एक व्यायर को देखी यहां पर डिस्टेंस लेना अपने को सेम जगा भी हम लोग को लुपिंग नहीं करना तो नहीं तो यह सोट सर्कीट होगा नहीं पर पभी पोब्लम होगा तो एक जगा से हमारा पोबम गया बोर्ड लोग का हो गया सब भी नूटल और यह फेस जो यहीं पर जंपर होने वाले यहां का तो फेस अपना जंपर नहीं होगा क्यूंकि गीजर का डारेट हम लोग फेस लिए इस रूम का अलग फेस बनाएंगे ठीक है तो एक बेटरूम पर हम लोग जो है तीन पॉइ लेंगे और बड़ाती ह eternity व्याने मेंट फेसा को यहां से उच बना दिख सցक्जाएंगे क्योंकि क्या करेंगे दो वंडल वनशन है तो हम क्या करेंगे लेंगे जो रिटर्ण का वैर है उसको हम लोग डालेंगे उसके थुछ तो वह नेंगे तो टोस्काइब दढ़तों हमारा दो जा रहा है तो अपने कॉस्त चाल लेका आए एक वैर जो हम लोग डस्ट डालें उसको लोग ले लेंगे और मुकेश देखी यहां पर है और यह देखी हम देंगे उनको कुईंट वायर हम लोग जो डालेंगे डेडे में का रेड है और बलू और ब्लेक वाले को हम लोग डार रहे हैं यहां पर एक जोस्त का पॉइंट यह देख सकतो है स्प्रिंग में डाल दिया मोड दिया टेप मारना नहीं पड़ेगा यह पॉइंट चले जाएगा हमारे तो यह हलका सा प्रेस करना है इसी एंगल में यहां पर हमारे पास देखी किस तरीके से हम लोग बेवस्ता की एक पाइप को लिए और जही तार डाल के वहां पर हुग ब इलेक्रीं करने के लिए 3 से 4 बंदे चाहई को एक दो दिन के अंदर आपको ऊस वैरिंग करवाना है जल्दी अच्छे तरीके से तो अपने को इलेक्रेशन है ना इनको चाहिए 3 से 4 बंदे तो आपका काम अच्छे सह होगा फीं को यहां पर हमारे तो मेजर हम लोग लेंग लिए टीक है एक आगे हम्लों लोग ब्रेक कर दिए हैं कि अपने प्वाले है अलग रखना है और यह जितने हमारा टेप है हमार ऐसे टिर हमारा पॉइंट है यह दो यहां पर लोगा 1921 एख दीन और जितना सब्सक्राइब तो यह तो यह वाद़ सिंगल पॉइंट है ना अलग से पाइप जो हम लोग डालें वहां पर हम लोग डालेंगे और यह देख सकते हो फूट लाइट नीचे अपको देखाएं उसका भी पॉइंट लेना अपने को तो अभी हम लोग बिल्कुल टेप नहीं ल जाए निव्टल पॉइंट इस अब को और उसके बाद क्या करेंगे यहां पर देखिए हमारा जो है बोड है बेट सुच का उसको मेजर ले ले लें क्योंकि यहां पर क्या होता है बेट कभी बनता है फरनिचर का तो उसमें अपने को लंबे लगना है तो करीब हम लोग तीन स सारे तीन फिट कड़ी अंदर वैर को लंबाई कर देते हैं ताकि कभी बेड बन जा तो यहां पर असानी से काम हो जाए हमारा स्विच बोड तो हम क्या करें यहां पर चार वैर में और यह तूए सुच का वैर को क्या करेंगे डबल टेप लगा देंगे ठीक है जानने के ल टेप लगा लगा एक लाइट का रहेगा ठीक है तो हम क्या करेंगे यहां पर चार दो तूए सुच रहेगा एंटरी में दो ट्यूच रहा बेट पे तो एक ही गरीण कलर्टा वेयर था जो ईिशच डाले थे हम लोग उसी में अपने को जो है अच्छे सूभर और अपने को यवायर को लेकी जाना है यह दो गैर हम लोग लेकी जा रहे और होगे हमारा चेला फ़क्ली यह को क्या करेंगे मूंके एंगे उप को हम लोग देते हैं और बेट स्विच के पास अपने को लेकर जाना है ठीक है तो हमारा एसी की और तरफ से यह वैर आएगा और देख सकते हैं यहां पर हमारा वैर पहुंच गया टूटल हमारा चार वार हो गया टूए का और चार में हो गया ठीक है और यह देख सकते हैं यह यहां पर बोड आया ना उसी में नीजा पर हम लोग डार रहें तो हर हर लाइस तरीके से यहां पर जो बॉड जा रहा है यहां पर दिखी कितना सा नीजा है हमारा चैने पर यह पच्छ दोटर पांच कर दोड यह से भाइं यह जेख सन पर करते हैं हम switchboard पे लाके अच्छे से jumper कर दिये और देख सकतो man line को tape मारके ये कर दिये तो हमारे पास देखते हैं cable tie है और cable tie से अपने को finishing करना है आप देख सकतो tape से क्या होता है अपने को finishing नहीं पता चलता और इसका region आपको बजाते है तो cable tie से finishing करने से कभी एक दो साल के बाद भी वेरिंग करने आएंगे न तो हमारा main line और ये point का अलग से अपने को पता चल जाएगा कौन सा line कहां का है कोई भी बाहर का electrician कोई भाइद भी अपने को काम नहीं हुआ तो कोई भी electrician यहां पर आये बोर्ड खोले न तो इसको पता चल जाएगा repairing करने आए तो ये main है ये point है तो असानी से हम लोग ऐसे काम करते हैं ताकि कि किसी को भी दिक्कत मत हो है और ये देख सकते हो जितना भी हम लोग cable tie की start करने वाले क्योंकि सबसे पहले हमारा मैन लाइन डालते हैं हम लोग क्या है वायर हमारा वेस्ट हो जाता है ना तो हम यहां पर देखिए point पहले तैयारी नहीं करते हैं मैन लाइन करते हैं यहां पर point देखिए देखिए यहां पर टेप लगाना नहीं पड़ता असानी से हमारे स्प्रीम के थ्रू चले जाता है तो हम क्या करेंगे पहले जो हम लोग यहां का एक बुलू वैयर को मेजर करेंगे मेजर करने के बाद बाकी वैयर एक एक करके यहां पर इकल जाएगा तो मुखे इसको भीड़ाते हैं यहां पर करने के लिए और देखिए यहां पर जो हमारा Дो वैयर है ना तो यि दोनओ को सप्रेट लेकर लेक Message लब सेλ बाबने के लिए यहां पर के लिए कि पोइंट आ रहे है तो प्लो'm क्या करने वाले 26 कि यहां पर हमारा डेट कलर जो टेप लगा रहे थे ना मुखेस को ले दीए उसके बाद देखी यहाँ पर हुक से हम लोग जो हमारी स्प्रिंग है डाले को महां से और हम बाहर कर लेंगे ठीक है यह देखिए यहां पर जो एक ब्लेक कलर कर लिये थे उसी एंगल में हम लोग जितना भी यहां का सिलिंग का वैर है तो क्या करने वाले यहां का जो रेड़ वैर है उसको अलग कर देते हैं और इसका मेजर ले लिए टी मेजर लेने के बाद क्या करेंगे यहां पर नाप हम लोग को रिटन ले लेना है तो हम एक वैर को बार बार वहां पर मेजर नहीं कर सकते हैं तो हम क्या करेंगे एक वैर को रिटन ले ले लेंगे उसी साब से अपने को जितना भी सिलिंग का लाइट है हमारा उसको एक साथ मेजर करके एक ही बार में डाल देंगे तो यह दे यहां पर यूज के लिए उसको हम लोग न्यूटल भी यूज करने वाले आप वीडियो पर ध्यान देखते रही है आपको पता चल जाएगा कहां पर हम लोग जंफर करने वाले जितना भी हमारे चाल लाइट का सिंगल सिंगल पॉइंट जाएगा और यह पॉएंट कर लिया उर्ज यह गारे टो कहांपर बॉडब gate कर देबाग श्रहतरा रिखते लिए और बॉल्य पहार कर दिए अपने को जितना भी वार मिले उसी में मेजर करने आप हम लोग वेक बना करतें कैसी वेर जो हम लोग डायरते हैं 1.5 mm का वैर 1 mm इसलिए यूज नहीं करते हैं पंखे में काई कोईल का पोब्लम हुआ ना तो इसमें दिक्कत हो जाता है और वायर जो हमारा नहीं का सिंगल सिंगल वैर सबकर लेके जा रहें सफरेड और सामने वाले बोलेंगे दो ॉलाइट एक पॉइंट में चीव तो हम धोलाइट एक पॉइंट पर लगा देंगे फिलहाल हम लोग एक एक पॉइंट आप लोग समझाने के लिए यहां पर आपको बता रहें तो ए मेजर लेने original हब कटिंग कर दी और देखिए यहां पर हमारा पॉइंट बन गया और यह धीज का कांस कहां होग रहाँ दिसरे त अर्य देखिए दूसरे तरफ से अर्य यह जो है पॉइंट ले करें मेजर एक डिम्हें पर रखना और लेते जाना लेबल करते यह हो गया हमारा सेंटार एक पॉइंट और बज़ गया उसको भी ले लेते हैं और इसको cutting कर देते हैं और इसको एक round कर देना है ताकि यह वैर जो है हमारे पुआस रीटन मद चले जाए नहीं तो काफी मेहनत हमारा खराब हो सकता है यह जो है वैर जो हम लोग ले लिए और यह देखे यहां पर हम लोग टेप लगा लेते हैं तीनों वैर को एक साथ रग दिय टेप लगा दिये क्योंकि यहां पर बार बार उसको हम लोग अलग नहीं करेंगे तो यह देखे एक पॉइंट और बचाए ना तो उसको हम लोग भी ले लेते हैं और देखे इस्प्रिंग ले लेने के बाद दो वैर लेने के बाद वहां पर पीन रहता है हमारा इस्प्रि तो यह देखिए काफी असान तरीके से वैर जो हमारा पहुंच गया वहाँ पर तो यह एक ब्लेक कलर का वैर को गोईंट लगा देते हैं और छोड़ देते हैं ठीके और उसके बाद ब्लू कलर का वैर था हमारे पास उसी हिसाब सपने को मेजा ले लेना तो आपको एक एक करक बहुत कमेंट आ रहा था मेरे पाद एलेक्टिकल वैरिंग आप करते हो सर आप डीटेल नहीं बताते हैं तो मैं पूरा डीटेल एक रूम का वैरिंग पूरे एमसे भी डिस्टिबोसन बॉक्स से किस तरीके से किया जाता है पूरा वीडियो इसमें आपको बताने वाला हू इस्पिरिंग को ले लेने अपने को इस पिरिंग लेने के बाद क्या करेंग हें यहां पर हमारा जितना ओब ब्लू कलर का वैर हम लोगा अपि मेजक़र किए ना उसको जो कूछ अच्छे से टेप लगादे जगाँ इक जगाह से बिलकुल मत करना दौ एक जगाना तरीके तो चूटल हो गया पांच वैर्ट पांच वैर्ट होने के बाद हम लोग यहां पर लाइट पॉइंट दिवाल में तो गाइस देख सकते हैं यहां पर हमारा वैर पहुंच गया और बोड पे और आपको बताते हैं तो टोटल आठ पॉइंट है लिए पर पंखे का हो गया और सब्सक्राइब के लेड़ी बल्फ हम लोग दिवाल पे और डालेंगे फोल्डर तो उसका पॉइंट हो गया देखे तो हमारा आठ पॉइंट हो चुका यहां पर दोस्तों आपको बताते हैं यहांपर हमारा चार वैर है और यह टोटल पांच वैर्ट तो हम क्या करने वाले बाइब क्या होगा जो सबको पता ही यहां पर फेन लगेगा तो क्लेम जो है यहां पर पर नहीं टकड़ाएगा और आराम से यहां पर फेन का वर्क होगा तो आप देख सकते हो किस तरी किसम लोग पिनेसिंग किये और यह हो गया 100% complete तो आप देखे यहां पर कितना होल है वेर आने का जगा और आपको बताते हैं यहां पर हमारा जो एसी का है यह में लाइन का है और यह देखे यहां पर टूए स्विच का चारवार यह 8 पॉइंट तो टोटली हमारा complete वेरिंग यहां पर हो गया और यहां पर बात्रूम का point देखाते हैं यहां पर बात्रूम में exhaust point दिए एक piece ठीक है यह पॉइंट यहां पर बना दीए और यह देख सकतो यहां पर हम लोग surface लगाएंगे किस तरीके से planning की यहां पर दो bend लगाएं और यहां पर point बनाया गया है क्यूंकि हम लोग ढ खलाई के समय नहीं आया थो तो यह देखिए आपर एक board रगाएंगे timer चलाने के लिए यह हमारा mirror light रहेगा और बाहर में हमारा main board रहेगा ठीक है तो यह main board रहेगा art modeler का देखिए आपर दो point दिया गया है क्यूंकि छोटा बात यहां पर socket भी ची तो art modeler हम लोग दिया गय और कैसे तरीके से यहां पर light लगाए जाता है part by part आपको वीडियो बताएंगे ठीक है तो इसके लिए बहुत सारा और room यहां पर सबसे पहले आपको main line घीजने के बाद point रहेगा है तो आसा करतो हम आपको detail समझ आ गया होगा आज की वीडियो तो guys आपको एक room का आपको प detail समझा दिए ठीक है तो कैसा था video comment section में जरू बताना आसा करता हूं आपको detail समझ आ गया है किस तरीके से underground कड़े जाता है house wearing पे और किस तरीके डाला जाता है point wire कितने mm का डालते हैं पूरा detail आपको आज की वीडियो में बता दी और दोस्तों वीडियो काफी लंबा हो गया अच्छे लगी दूस्तों चैनल को कर लिजिए सस्क्राइब ताकि complex electrical का आपको वीडियो मिलते रहे तो चलो दूस्तों मिलते हैं नेट वीडियो पर थाइंक यू